तो जहां खुश लेकिन अगर आपका जीवन साथी आपसे असंतुष्ट है तो क्यों है? क्यों आर्मान तूटकर बिखर रहे हैं? कभी सोचा है आपने? आज जन गिनत लोग अपने विवाहिक जीवन को आनंद में बनाने के लिए डॉक्टर एस के जैन एवं डॉक्टर सारांश जैन से इलाज का लाब ले रहे हैं तो आप क्यों नहीं? दुनिया जहाने चाहे कितनी भी तरक्की क्यों न कर ली हो फिर भी आज सेक्स को एक हववा ही माना जाता है सेक्स से संबंदित समस्याव पर शर्म और संकोच वश कोई खुलकर बात ही नहीं करता जिसकी वज़े से उसका जीवन दिनों दिन अदेरे में गिरता चला जाता है इस अदेरे में उजाली की किरंट बनकर आपकी सेक्स संबंदित समस्याव का समधान करेंगे अंतरवास्टिये ख्याती प्राप्त योन रोग विशेशगे, डॉक्टर S.K. जैन कि संचय करना ग्यान और सद्गों अपनाना, संचय करना ग्यान और सद्गों अपनाना और निज सरीर को तुम्हें खूब है, स्वस्त बलाना जीवन में सुख शान पी मिली है, बर्लिंटन क्लिनिक याद रहेगी, जिससे जीवन को नई दिशा मिली है जीवन के फिर एक मनी शुरबात, डॉक्टर S.K. जैन के साथ नवश्कार बहुत बहुत स्वागत आपका Sex Education and Your Queries के एक नए एपिसोड में दोस्तों बदलते जमाने के साथ साथ इस्तरी प्रोशों के सेक्स्वल रिलेशन्शिप में भी काफी बदलावाया है वो समय गया जब इस्तरियां अपनी सेक्स्वल प्रोशों को अपने पती के ओवर निचावर कर दे जें कभी उन्होंने उनसे डिमांड नहीं की चुप चात सहती थें लेकिन आज जमाना बदल गया है औरत और मर्द कंदे से कंधा मिलाकर एक साथ आगे बढ़ रहे हैं अब देखा जाता है बहुत सारे केसेज में कि डिवोर्स हो जाती है और उसका कारण पती का पतनी को संदुश्ट ना कर पाना अब बहुत सारे ऐसे केसेज भी देखे गए हैं जिसमें कि एक्स्ट्रा मेरिटल अफेर्स हम देखते हैं कि सुसाइटी में पुरी तरह पना पर रहे हैं इन ही मुद्दे पर हम आज इस एपिसोड ने बात करेंगे अपने एक्सपर्ट डॉक्टर एस के जैन से स्रिष्ट्री के आरंद से ही मनुश्य की चाहते, उमंगे और जरूरतें उसके साथ चली हैं इन स्वाभाविक जरूरतों में सबसे प्रमुख है सेक्स यानि एक आनंद पूल सामाजिक जीवन इसलिए जरूरी है कि हमें सेक्स के प्रती सही जानकारी मिले और गलत उपायों से हम अपना जीवन नश्च ना करें कुछ इसी तरह का कारे कर रहे हैं इस विधा के पुरोधा भारत के शीष साइको सेक्सोलोजिस्ट डॉक्टर एस के जैन आपने सन 1974 में लखनो विश्विद्याले से बैस्टर ओफ आयरुवेदा विद मॉडर्ण मेडिसिन एंड सर्जरी की उपाधी प्राप्त की इसी के साथ आपने अपने टेलेंट और लगन के बल्बूते पर लंदन से MRSH जैसी प्रथिष्टे संस्था की सदस्ता प्राप्त की डॉक्टर एस के जैन ने प्राचीन आयरुवेद पद्धती के साथ आधुनिक चिकिस्वा प्रणाली का मिश्रण करते हुए बर्लिंटन क्लीनिक प्राइविट लिमिटेट की स्थापना की इस क्लीनिक के द्वारट एक ही छत के नीचे प्राचीन और मॉडरन टेक्नोलोजी द्वारा आम लोगों को उनकी सेक समस्याओं से मुप्ती देते हैं और इस कारे में डॉक्टर जैन के साथ कंदे से कंदे मिला कर साथ देती है उनकी मेनती वर सेवा भावीर से अश्टी डॉक्टर जैन को इन्हें प्रयासों के कारण अनेक बार कई पत्रश्रित पुरसकारों से इस सम्मानित किया गया है डॉक्टर जैन एक इमानदार, सफल तथा विश्वस नियव्यक्तित्तों हैं आप मानव समाज के लिए एक वरदान हैं डॉक्टर जैन के लंबे अनुभव का लाख लाखों लोगों ने लिया है और अब बारी है आपकी आए स्वागत करते हैं फेमस साइको सेक्सिलोजिस डॉक्टर एसके जैन साब का डॉक्टर बहुत-बहुत स्वागत आपका कारेक्रम में जालन हाज सेक्सिलोजिस डॉक्टर बात हो रही है कि जो महिलाएं जो फीमिल कैने काउंटर पार्ड हैं वो सेक्स के काफी जाग डुख हो रही हैं वह अट का क्या कहना है बारे में आपके पास जो फीमिल आती है अपनी प्राप्लम शेलेकर तो क्या वो पूरी तरहाँ ख का स्रस्ट का नियम है आज के दौर में ये परवरतन अतकांस्तिया देखा गया है कि पहले की दौर में जो समश्याएं इस तरह अपने दिल ही दिल में रखे और काफी डिप्रेशन में आ जाती थी आज वो खुल के बात करने लगी हैं उसके बारे में पूछने लगी है कि गंदरी प्राबलम मुझे क्या करना चाहिए और मैं समझता हूँ कि ये एक अच्छा दौर है और इस प्रकार से इस्तियों को जागरूख होना चाहिए जिससे उनके जीवन में खुशाली हो और वो आगे बारे हैं जी हाँ और डॉक्टर सब एमेल का सिलसले शू करते हैं जी ये इसमें लिख रहा है कि डॉक्टर सब मैं बहुत ही पतली यूवती हूँ चेहरे पर रौनक भी बहुत कम है और शादी भी नहीं हुई है उमर इनकी है 26 साल और ये कहते हैं कि मुझे लगता है मेरी योनी से जो सफेद डिस्चार्ज होता है क्या उसका कोई उप्चा कि अमर है तो इसमें आपको बिल्कुल परिशानी होना चाहिए और जहां तक चेहरे की ब्यूटी से संबंध है तो उसके लिए यदि आप थोड़ा सा बैलेंस टाइट लेंगी अपनी नींद का ख्या लखेंगी हमें से याद रखें कि आहार और निद्रा जो है वो स्वस् जीवन के लिए स्वस्थ लाइव स्टाइल के लिए बहुत ज़रूरी है इन दैट यू है तो मैं तो मैं तो मैं तो मैं तो जो जो चेहरे की ब्यूटी बाली चीज़े हैं और आशकल तो काफी अच्छी अच्छी विधाय आ गई हैं आप उसका साहरा लीजे और अपने चे जीवन में हमेशा एक अच्छा जीवन साथी मिले और जहां तक अगर योनी मार्क से वो श्राव जैसा मतल़ सिक्रिशन तो ये लेडिज में एक बड़ी आम प्रॉबलम है और इसको लिकूरिया कहते हैं और ये लिकूरिया हो जाए तो इसमें कोई घबडाने या परेशान होनी जेलोत नहीं है और इसके लिए प्रॉपर आयरवेध के अंदर काफी अच्छी अच्छी दमाएं है आयरवेध की सबसे बड़ी आगर विसेश्चा है तो ये है कि ये मर्श को पूरी तरीके से जाव से दूर करने में सक्चम है बले ही महीने दो महीने तीन महीने से बरी हुई चीज़े हैं थोगा कम लेनी चाहिए हफ्ते में एक आध बार ली भी जा सकती है आप चिंता ने करें बिल्कुल ठीक हो सकती है जी हाँ मुझे अमीद है कि आपके सवार का जवाब मिल गया होगा बहुत धन्यवाद आपका आपने अपनी समस्थे को हमारे साथ शेयर किया ट्रक्सरब एक और इमेर है लिखती है कि मेरी उमर 31 साल है और मैं शादी शुदा हूँ मुझे मासिग धर्म के दुरान कमर में और पेडू में बहुत धर्द होता है और इनकी जो mental cycle है वो भी irregular रहती है क्या करें उमर 31 साल है और बाई दिवे आप मेरेड हो और यदि बाई दिवे कमर में या पेडू में आपको दर्द होता है पेड़ू का मतलब पेट का निचला हिस्सा, पेट और योनी के बीच का हिस्सा, तो you have to maintain, as I have told you previously, about the nutrition, sleep as well, जब भी आपको message हो, तो आप particular पेड़ू के हिस्से पर थ्वासा, बैसे तो नीम की पती की सिकाई बहुत अच्छी मानी जाती है, गरम पानी के साथ में, लेकिन अपलाई होट वाटर बैग, और यदि भाई दिवे, आप इस अपनी प्राब्लम को किसी भी इस्ती दोग विशेशक इसे परामर्स लेंगे, कॉंसल करेंगे, तो मैं समझता हूँ कि आप ठीक हो सकती हैं, बैसे आयरवेद में भी इसकी काफी अच्छी दभाएं हैं, जो शिशको जल से ठीक करने में सक्षा मुझता हैं, जो इनके वजानल एरिया में लुब्रिकेशन की कमी से ये पिरिद हैं, और उसी के कारण सेक्स के प्रती उदासीन रहती हैं, क्या करें? जो ये प्राब्लम है, कि वहाँ पे उतना लुब्रिकेशन नहीं हैं, तो यदि लुब्रिकेशन की प्राब्लम हैं, तो इसमें कोई परिशान होने बाली बात नहीं हैं, और मार्केट में काफी अच्छे-च्छे इसके लिए जैल्स हैं, क्रीम्स हैं, आप किसी को भी अप करेंगे वो आपकी पूरी तरिके से केर कर देगी जहां डॉक सब इस जवाब के साथ ही वक्त हो चला है चोड़ी से ब्रेक का और हम डिसकस कर रहे हैं फीमिल सेक्सल प्राबलम्स को और अगर आपकी कोई समस्या है तो आप बिना जिच के हमें कॉंटेक्ट कर सकते हैं फोन कर नमबर है 099-366-04444 इसी नमबर पर आप हमें SMS भी कर सकते हैं हमारा इमेल का पता है डॉक्टर-S-K-Jain Solutions at the rate of gmail.com यदि आप डॉक्सअब से सीधा संपर्ग करना चाहते हैं तो डॉक्सअब की लखनों की क्लिनिक का नमबर है 0522-4004444 आज की इस दुनिया में जब जंदगी बिखर रही है बेपनात तमन्नाएं हर दिशा में भटक रही हैं आरजूएं बेकाबू हो रही हैं तब कहां है हमारे सबने कहां है हमारी सेहत जनाब इसी तसवर को सामने रखकर हम आप को मिलवाने जा रहे हैं एक ऐसी काम्याब शक्सियत से जिन्होंने सिक्स और जंदगी चाहत और सेहत को नई दिशा दी है जी हाँ हिंदुस्तान के मशुहूर साइको सेक्सोलोजिस्ट डॉक्टर एसके जैन जिन्होंने बर्लिंग्टन क्लिनिक प्राइवेट लिमिटेड विधान सभामार्ग लखनव को दिया एक नया आया बलकि पूरे भारतवर्ष और विदेशों से आये हुए मरीजों को अपनी यहन समस्याओं के लिए कामियाब इलाज पाने में न दूरी लगे न देरी आज हमारे यहां पूरे भारतवर्ष ये मरीज आते हैं और हम उन्हें वर्ट क्लास टीटमेंट देनी की कोशिश करते हैं साथ ही अनगनित मरीज पूरी तरह से सटिस्फाइड हो कर जाते हैं डॉक्टर नेचिन रुग्यों की मैरीज कॉंसलिंग पर पुरा ध्यान देते हैं डॉक्टर जैन का सपना है सेक संबंधी समस्याओं के लिए बहतर इलाज का सही प्रमन्त और मरीजों का धोखे बाजों और नीम हकीमों से इसी सपने का एक ठाकिकत रूप है सेक संबंधी किसी भी समस्या के विश्वसनिये वं गोपनिये उपचार के सुगधा स्वैम डॉक्टर एसके जैन की देख रेख में यहां उपलब्द है सेहत, सेक्स और सुखी जीवन की आस डॉक्टर एसके जैन का विश्वास अगर आपकी सेक्शुल जंदगी ठहर जाए तो डॉक्टर एसके जैन की द्लिनिक पर आप दस्तक दीजिए दर्वाजा खुलेगा और आप पाएंगे खुश्यों का गुल्दस्ता लिये खड़ी है डॉक्टर एसके जैन की कुशल और क्वालिफाइड ठीजिए संपर करें बर्लिंग्टन क्लिनिक प्राइवेट लिमिटेड बर्लिंग्टन क्रॉसिंग 28 अबलिक ए विदान सभामार लखनाओ आप फोन कर सकते हैं इस नंबर पर 0522-400-4444 हमारे मुबाइल नंबर है 09935-109999 और 09935-562999 हमारा इमेल आइडी है डॉक्टर इसके जैन सॉलूशन्स अड़रेट जीमेल डॉट कॉम इस कारेकरम में अपना सवाल रिकॉर्ड कराने के लिए हमारा फोन नंबर है 099366-04444 इसी नंबर पर आप हमें SMS भी कर सकते हैं हमारा इमेल का पता है यदि आप डॉक्टर इसके जैन सॉलूशन्स अड़रेट ऑफ जीमेल डॉट कॉम यदि आप डॉक्टर इसके जैन से सीधा संपर्ग करना चाहते हैं तो डॉक्टर इसके जैन की लखनों की खिलिन का नंबर है कि गर्ब धारन करने की सही अमर क्या होती है देखे गर्ब धारन करने के लिए मिनिमम बैसे तो बाइस साल के पहले भी गर्ब धारन किया जा सकता है लेकिन अगर साइन्टिफिकली देखा जाए तो औरत को अपने आप में थोड़ा जुम्मेदार भी होना चाहिए लेहाजा बाइस साल से लेके और मैं समझता हूँ के 35 साल की उमर सबसे सेफ पीरिट मना जाता है जिसमें बचे, गोरे, सुन्दर और स्वस्त पैदा हूँ और बाद बगी अगर सेगंड फेज में 35 साल के बाद भी ऐसा दिखा गया है कि 45 साल तक यहादी मैंसेज हो रहा है तो कंसेप्शन हो सकता है, गर्ब धारन हो सकता है लेकिन ज़्यादा अच्छी है जो है, जो मैंने बताई है जी हाँ, धन्यवाद आपका सवाल करने के लिए है और जैसा कि डॉक्स साथ में बताया है कि गर्ब धारन करने की जो आइडियल एज है वो है 22 साल से 35 साल तक मुझे अमीद है कि आपकी कोड़ी साल हो गए होगी अगर आपकी कोई समस्तिया है तो हमें कॉल करते रहे हम आपकी समस्तिया को रखेंगे अपने एक्सपर्ट डॉक्टर एसके जन्साब से और अगला एमेल है यह कहते हैं मेरी शादी को दो साल हुए और मेरे पती कहते हैं कि पर्थम संभोग में बलड नहीं आया था डॉक्टर बहुत ही इस तरह के पावलम बहुत नॉर्मल है खास्तों से जो पुश वर्ग है वो इस पर जावा दियान रखता है आगर कहते हैं कि वो मुझे पर शक करते हैं मुझे क्या करना चाहिए बचाता हूँ डॉक्टर इनको भी आप संभोजित करें और इनके पती को भी यहां से कोई बात बताए बाई डिवे इसमें जो इस बची की समश्या है तो मैं चाहूँगा कि यह अपने पती को इस मामले में करे उसको बताए जो मैं कहने जा रहा हूँ उससे सुनवाएं उनको कि यदि बाई डिवे पर्थम इंटर कोर्स में ब्लड नहीं आया है तो इड़ेजन मीन के दे रिये कोशन अब दा वर्जिनिटी यह वर्जिनिटी सम्मंदित कोश्चन है क्योंकि अब शादिया जो है वो तक्रीबन 21-22 साल यह से उपर बच्चियों की होती है और पुरुस की आयूँ उसी साब से थोड़ा सा आधिक होती है तो जिस समय मैंसेज की प्रिक्रिया प्रारंब होती है उसके बाद में यदि भाई दिबे थोड़ा सा भी बचे आजकल स्कूल में खेलते हैं या भाई दिबे कोई मेहंती कारिक किया तो अगर भाई दिबे रप्चर हो जाती है और या गाता है तो तो वो उसके सम्मंद कहीं और रहे है या वो शक करने योग है ऐसा नहीं है आप बिल्कुल मदोर संबन्द अपनी धरम पत्नी के साथ में बनाए और मैं समझता हूँ कि यदि आप शक नहीं करेंगे तो आपके जीवन में आनंद ही आनंद होगा क्योंकि कहते हैं कि शक का इलाइस तो लुगमान हाकीम के पास भी नहीं है जी आपके साथ हूँ नहीं चाहिए कि दोनों आपसे बैठे कम्मिनिकेट करें और यह जो मिथ है इसको निकाल दें और एक खुशाल जो अपनी मैरिट लाइफ है उसको एंजॉय करें और हुम बहुत शुकर गुजा रहे हैं कि आपणी समस्या έ 놓 комп ओ शेयर करते हैं अब जो रहे होगी और उससे आप लभ अनवित होंगी और अब एक नज़्य डालते हैं डाक साफ केمة 40 चालीस साल के अछिएर आ हुए उपार होते हैं उनके अचीमिंट से आज की इस दुनिया में जब जिन्दगी बिख़ रही है बेपना तमनाएं हर दिशा में भटक रही हैं आज जूएं बेकाबू हो रही हैं तब कहां है हम तक हैं हम अफ हमारे सपने कहां हैं हमारे से यह तलाश सिर्फ मेरी नहीं आपकी ह हम सब की है इस तलाश में मनजिलें कम भटकाव ज्यादा हैं तो कैसे मिले मनजिलों का पता कैसे सवारें इस जिंदगी को कैसे जवानी दे नए रूप में योवन को जनाब इसी तसवर को सामने रखकर हम आप से मिलवाने जा रहे हैं एक ऐसी काम्याब शक्सियत से जिन्हों ने सेक्स और जिंदगी चाहत और सिहत को नई दिशा दिये डॉक्टर एस के जैन हिंदुस्तान के मश्रूर साइकु सेक्सोलोजिस्ट डॉक्टर एस के जैन एक खांदानी डॉक्टर ही नहीं आयरविधिक एवं एलोपैथी दोनों विधाओं के एक काम्याब और कौलिफ डॉक्टर हैं आपने सन 1994 में लखनुव विश्व विध्याले से बैसलर ओफ एविदा विद मॉडर मेडिसिन एंड सर्जरी की उपादी प्राप्त की इसी के साथ आपने अपने टेलेंट और लगन के बल्भूते पर लंदन से MRSH जैसी प्रथिष्टे संस्था की सदस्यत रात की तमाश बीनों से आपको बाखबर करने नीम हकीम खतराय जान से आपका दामन बचाने और आपको सिहत मंद बनाए रखने के लिए सही सेक्स का खुबसूरत और आसान रास्ता दिखाने डॉक्टरेस के जैन अपने बर्लिंटन क्लिनिक प्राइविट लिमिटेड के जरिये आप तक पहुँच रहे हैं इस क्लिनिक के द्वारा डॉक्टर जैन एक ही छट के नीचे प्राचीन और मॉडर्न टेक्नलोजी द्वारा आम लोगों को उनकी सेक्स समर्ष्याओं से मुप्ति देते हैं डॉक्टर जैन के पीछे मेहनतों का एक लंबा और खुपसुरत सिलसिला है और इसे सिलसिले को आगे बढ़ा रहे हैं उनके होनहार बेटे डॉक्टर सारांश जैन और उनकी समर्ष्याओं सेक्स से जुड़ी हर छोटी बड़ी समस्याओं का कॉन्फिडेंशन इलाज करने जिन्दगी को सिहत मंद बनाने में डॉक्टर एस के जैन को महारत हासिन है तो उनकी आइडेंटिटी रिकेवल रजिस्टेंश कोड के द्वारा ही निर्दारित होती है ताकि बात जो है हमारे और उनके बीच में ही गुपतर है तो आईए रूबर होते हैं डॉक्टर एस के जैन से सबसे ज़्यादा गलत फैमिया आज सेक्सुल प्रॉब्लम के साथ जोड़ी कोई है और सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो ये है कि लोग प्रॉब्लम होते हुए भी उसे नहीं मानते या यूँ कह लीजे कि अपने को एक्सपेस नहीं कर पाते है या सर्म संगोश बस अपनी बात कहने ही पाते है या साइड उसे अपनी इगो से चोड़ने रखते है आयरवेदिक दवाओं के साथ साथ सामानने व्यायाम से लोगों को चुस्ती फुरती देते हैं बर्लिंटन क्लिनिक प्राइबेट लिमिटेट बर्लिंटन क्लिनिक प्राइबेट लिमिटेट बर्लिंटन क्रूप आप मेडिकल रिसर्चेस की एक यूनिट है जिसमें हमारे पास है एक पहत्रीन क्वालिफाइट कुसर टीम जो के अपने मरीजों को pre and post educate भी करती है और हम लोग दबाईयों को केवल manufacture ही नहीं करते बलके उनको अपनी manufacturing unit में उनको grow करते हैं उसके बाद अपनी डबोटरी में उनकी पूरी चार्च पाताल करके उन दबाईयों का निर्माण करते हैं और उसे अपनी मरीजों की सेबा के लिए उपलब्द करते हैं समाज में सेक्स संबंदे तकलीफों से लोगों को मुक्त कर उने आनंद दाज़क जीवन दोगाने के लिए डॉक्टर एस के जैन को दुनिया के कई प्रतिष्टिट और शीष्ट प्रुसकारों से नवाज गया है इनके अलावा भी आपको देश विदेश के अनेक प्रतिष्टिट सम्मानों से अलंकृत किया गया है हम तो बस इतना ही कहेंगे कि आप डॉक्टर एस के जैन के अनुभवों का लाब उठाएं और सक्सस्फुली और सेक्स्फुली जिन्दगी जीएं समझदारी से होश्यारी से अगर आप डॉक्टर इसके जैन से संपर करना चाहते हैं तो हमारा पता है बर्लिंटन क्लिनिक प्राइवेट लिमिटेड बर्लिंटन क्रॉसिंग 28 अबलिक ए विधान सभामार लखनाओ आप फोन कर सकते हैं इस नंबर पर 0522-400-4444 हमारे मुबाइल नंबर है हमारा इमेल आइडी है इस करेकरम में अपना सवाल रिकॉर्ड कराने के लिए हमारा फोन नंबर है 099-366-04444 इसी नंबर पर आप हमें SMS भी कर सकते हैं हमारा इमेल का पता है यदि आप डॉक्सअब से सीधा संपर्ग करना चाहते हैं यदि आप डॉक्सअब की लखनों की क्लिनिक का नंबर है 0522-400-4444 जहां रख सब जाने से पहले मैं आप से गुजारिश करूंगा कि क्योंकि आज बात हो रही थी महिलाओं की सेक्सवल प्राब्लम्स की तो जाते जाते कोई एक संदेश कोई मैसेज देना चाहेंगा मैं केवल इतना ही कहना चाहूंगा कि जो अच्छी लाइफ स्टाइल के जो प्रॉपर कुछ रूल्स हैं मैथर्स हैं उनको आप अपना है और इसी के साथ मैं चाहें तो इसी को नोट कर लें कि जैसे कहा जाता है कि अल्ली तो बैट अल्ली तो राइज मेक से मैं हैल्दी वैल्दी और बाइज सेगंड तिंग न्यूट्रिशन के मामले में इस बात का पिशेश खिया लखिये कि डोंट टेक दा फूड बेद हरी बरी और करी अर्थात यानि मतलब जब जब खाने को बहुत जल्दी अल्दी मत खाईए आराम से खाईए बरी बरी का मतलब यानि बहुत ज़्यादा चिंता युक्त यदि आप भोजन करेंगे तो आपके लिए पॉजन बन जाएगा फूड पॉजनिंग कारणा मनता ही आई तो बहुत ज़्यादा चिंता नहीं होनी चाहिए यानि हरी बरी और करी करी मिन्स बहुत ज़्यादा मिट्स मसाला डाइट मत लीजे इसे मन के भाव सुद रहते हैं अच्छे रहते हैं और पत्पत्नी की बीच में जो एक आपसी बिश्वास है वो जीवन का आधार है जीवन की आधार शिला है उसको मजबूत रखिये एक गुसरे कुपर बिश्वास कीजिए मैं समझता हूँ कि आपका जीवन खुश्यों से भर जाएगा यही मेरी दिली अभिराशा है और यहीं वक्ते हैं आज के एपिसोट को भी हैं पर वाइंड अप करने का एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद डग्सरब मैं जानता हूँ बहुत ही बिजी शडूल है आपका आपके दोखने निक हैं उनको सबालना होता है बहुत बहुत शुक्रें तो आज बस इतना ही फिर से हमें आपको याद लानू कि अपनी समस्याओं को अपने अंदर मत रखिये ऐसा करने से हो सकता है कि वो मांसिक रूप का रूप ले ले तो ये प्रेटफार्म है इसको इटलाइस कीजे अपनी समस्याओं को हम तक पहुचाएए हम उसको शेर करेंगे अपने एक्सपर्ट डॉक्टर एसके जैन साब के साथ और आपको पहुचाएंगे गाइडिंस आज बस इतना है कल अगले अपिसोड में फिर मुलाकात होगी तब तक आग्या दीजे नमस्कार शुम्राति शब्बाखेर खुश रहिए स्वस्थ रहिए दुनिया जहाने चाहे कितनी भी तरक्की क्यो ना कर ली हो फिर भी आज सेक्स को एक हवव ही माना जाता है सेक्स से संबंदित समस्याओं पर शर्म और संकोच वश कोई खुलकर बात ही नहीं करता जिसकी वज़े से उसका जीवन दिनों दिन अंधेरे में गिरता चला जाता है इस अंधेरे में उजाली की किरंट बन कर आपकी सेक्स संबंदित समस्याओं का समधान करेंगे अंतर रास्टिये ख्याती प्राप्त योन रोग विशशग्य डॉक्टर S.K. जैन के संचय करना ग्यान और सद्गुण अपनाना संचय करना ग्यान और सद्गुण अपनाना और निज सरीर को तुम्हें खूब है स्वस्त बनाना डेकिए सिक्स एजुकेशन आन्ड यूर कोईरिस गुजान यौन रोगों से मुती मिली है जीवन में सुख शान्ती मिली है बर्लिंग्टन क्लिनिक याद रहेगी जिससे जीवन को नई दिशा मिली है जिन्दगी के कल के वे हसीन पल बने रहेंगे आज और बने रहेंगे कल जीवन के फिर एक नई शुरबात डॉक्टर एसके जैन के साथ आप खुश तो जहां खुश लेकिन अगर आपका जीवन साथी आपसे असंतुष्ट है तो क्यों है? क्यों आर्मान तूटकर बिखर रहे हैं? कभी सोचा है आपने? आज जन गिनत लोग अपने विवाहिक जीवन को आनंद में बनाने के लिए डॉक्टर एसके जैन एवं डॉक्टर सारा जैन से इलाज का लाव ले रहें